सभी साथियों को राजवीर कुमार की राम राम। साथियों, बहुत ही बड़ी घटना उत्तर प्रदेश की, जहां पर डॉन माफिया atik ahmad और ashrad की हत्या कर दी जाती है, वो भी पुलिस कस्टडी के अंदर रहते हुए। और कुछ समय पहले ही उनका बेटा असद, जो कि पढ़ाई में बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट था, लखनऊ के टॉप कॉलेज में पढ़ने वाला बच्चा, किस तरह से गैंगस्टर बन जाता है, वो भी जो है एसटीएफ टीम की तरफ से इनकाउंटर में मारा गया। और अब जो है atik ahmad की हत्या करने वाले जो तीन युवक हैं, उनकी उम्र आप देखिए 18 से 23 वर्ष तक। आप सोच सकते हैं कि युवा लड़के किस तरह से इतने बड़े घटना को अंजाम दे सकते हैं। आखिर हत्या की कैसे, ये देखिए आप। वो क्या करते हैं, पत्रकार मीडिया कर्मी बन के जाते हैं। हाँ, हालांकि उनके गले में I card होता है न्यूज़ का, और साथ में अच्छे कंपनी कैमरे होते हैं। और आपको पता है न्यूज़ एंकर जो होते हैं, जो न्यूज़ एंकर होते हैं या मीडिया कर्मी जो होते हैं, उनको सेंसिटिव एरिया के अंदर भी घुसने से मना नहीं किया जाता। और तीनों के तीनों जो है वहाँ पर घुस जाते हैं और गोलियों से बौछार कर देते हैं। बताया जा रहा है कि अतीक के ऊपर कंटिन्यू 36 गोलियां चलाई गई तीन लोगों ने मिलकर। तो इस तरह से जो है atik ahmad का पूरा साम्राज्य था वो ख़त्म हो चुका है। उससे पहले बेटे की लाश जो है वो कब्र में दबाई गई, उसके बाद atik ahmad की लाश आप देख सकते हैं। यानी कि जितने भी माफिया हैं, गैंगस्टर्स हैं, उनका आखिर में यही हाल होता है। और आज के जो युवा हैं वो अपने रास्ते से भटक रहे हैं, गैंगस्टर बन रहे हैं, बदमाशी करते हैं। तो इस तरह के जो युवा हैं वो गलत रास्ते को चूज न करें, अपने अच्छे कार्यों की तरफ ध्यान लगाएं, अपना एक मकसद बनाएं, एम बनाएं कि मुझे इस क्षेत्र में जाना है। और उनका ये भी कहना है कि उन्होंने अपना नाम कमाने के लिए अतीक की हत्या का प्लान बनाया था। आप सोच सकते हैं इंसान नाम के लिए क्या करता है। इतनी छोटी उम्र में इतनी बड़ी घटना को अंजाम देना कोई छोटी बात नहीं है।
और नाम अगर आपको कमाना है तो अच्छाई के रास्ते पर चल के कमाइए, न कि बुराई के रास्ते पर। अब उनकी वाइफ जो है शाइस्ता, वो भी बहुत ज़्यादा मतलब विचलित है, परेशान है। और atik ahmad जो डॉन था, आपको पता है ये लाइन ऐसी होती है, इसके अंदर लास्ट में इंसान को सिर्फ मौत मिलती है। और कानून भी मजबूर हो जाता है, जब क्राइम हद से ज़्यादा बढ़ जाए ना तो कानून मजबूर हो जाता है एक्शन लेने के लिए, इनकाउंटर करने के लिए। वांटेड लिस्ट में इनको डाल दिया गया। काफ़ी हत्याएं, हत्याओं के केस इनके ऊपर लगे हुए थे, चोरी, डकैती और फिरौती के मामले इनके ऊपर दर्ज थे। और बता रहे हैं कि जब से अतीक को पकड़ा गया तब से 10 लाख रुपये का खर्च atiq ahmad के ऊपर आया था। उनकी सुरक्षा में लगा लो या फिर उनकी जो गाड़ी वगैरह का जो भी था, यानी कि 10 लाख रुपए खर्च atiq ahmad की सुरक्षा में आया था। उनको लाने ले जाने के लिए जो भी मतलब प्रबंध किया गया, 10 लाख रुपए खर्च हुए। लास्ट में मिली क्या उनको? मौत। तो साथियों मेरा ये कहना है कि भाई इस तरह के जो रास्ते हैं वो अच्छे नहीं होते। अपने अच्छे कर्मों से आगे बढ़िए, नाम कमाइए और इस तरह की जो हैं अपने मन में ख्याल मत लेके आइए कि मैं बदमाशी करूँ, गुंडागर्दी करूँ, क्योंकि आप देख सकते हैं जिस तरह से atiq ahmad का असर हुआ वैसे ही आने वाले टाइम में जो भी गैंगस्टर बनेगा या जो भी गलत कार्य करेगा, बदमाशी करेगा, उसका होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद। राम राम, जय हिंद, जय भारत।